एशिया कप में भारत पाकिस्तान के बीच high voltage मुखाबला 2 सितंबर को श्रिलंका के कैंडी शहर में खेला जाना है इस मुखाबले को लेकर भारती फैन्स जितने उतसाहित हैं उतने ही पाकिस्तान के फैन्स भी दिखाई दे रही है भारत पाकिस्तान की टीम बाइलेटरल सीरीज नहीं खेलती है जिसकी वजह से एशिया कप और ICC की प्रतियोगिताओं में इन दोनों टीमों को भिरता देखने के लिए फैंस उत्साहित रहते हैं लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि शायद टीम इंडिया और पाकिस्तान दोनों के फैंस की उमीदों पर दोनों की फैंस के इस इंतिजार पर पानी फिर सकता है क्योंकि मौसम भी इस इंतिजार में बैठा है कि कब इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला हो और कब बरसात मैदान पर तेजी से हो जाए जी हाँ हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि 2 सितंबर को श्रलंका के कैंडी शहर में मौसम अच्छा नहीं है दरसल में वैदर फॉर्कास्ट की माने तो ये मुकाबला दोपहर में खिला जाना है तो दोपहर में बारिश होने के चांसेज 83 प्रतीशत तक नजर आ रही हैं रात में 75 प्रतीशत संभावना हैं ऐसे में इस बात की काफी संभावना है कि भारत और पाकिस्तान के मैच में बारिश खलल डाल सकती है ये मुकाबला वन डे फॉर्मैट में होना है लेकिन यदि बारिश आती है तो ओवर्स को कम करना पड़ सकता है वहीं हुमिलिटी की बात करें तो वो 80-90 प्रतीशत होगी तापमान 27-21 डिगरी तक हो सकता है और हवा की बात करें तो 10-15 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार से चल सकती है इंडिया पाकिस्तान के मुकाबले को लेकर सिर्फ दोनों देशों के क्रिकेट फैंस ही नहीं बलकि सभी काफी जादा एकसाइटिट नजर आ रही है क्योंकि इंडिया पाकिस्तान की भिरंत सिर्फ क्रिकेट ही नहीं बलकि हर विभाग में सभी को लाब फायदा दे कर जात इस खबर में इतना ही बने रही है One India के साथ